ये है राजिस्थान का पाली शहर जो देश भर में जाना जाता है अपने रंगाई छपाई उद्योग के कारण इन चठक रंगों और परंपरागट डिजाइनों के कपड़ों ने पाली को देश विदेश में एक नहीं पहचानती है और अब पाली ने एक और रूप में प्रसिद्धी पाली है साक्षरता के मामले में उलेखनीय सफलता हासिल करके उसमें जो खुबी है उनके कारिकरम में वो ये था कि उन्होंने हर तरह के जो डिवलप्मेंट कारिय थे वहां के जितने भी ऐसे कारिय थे उनके साथ उन्होंने हमारे इस साक्षरता का कारिकरम को जोड़ा और बहुत अची तरह जोड़ा लोगों को ये पता चला कि अगर हम साक्षरता और विकास को जोड़ लें कठा इसको चलाएं तो जाकर दोनों किसम के फाइदे हमें मिलेंगे और ये इसके जरीए इस मेसिज के जरीए जो उन्होंने कैमपेंच चलाया मैं समझता हूं कि यही सबसे बड़ा कारण रहा पाली में और खुशी के अभाव बताते हैं कि यहां साक्षरता का मतलब सिर्फ चंद अक्षरता के ग्यान तक ही सीमित नहीं रहा है बलकि साक्षरता ने यहां अनेक संस्थागत परिवर्तनों को जन्म दिया है विवाह वोवी बच्पन में? जी हां राजिस्थान का सामाजिक सांसकतिक इत्हास ऐसे ही असंक उदाहरनों से भरा पड़ा है खेलने खाने की इस उम्र में इन बाल दूरा दुलहनों को शायद इस बात की जानकारी भी नहीं होती कि आखिर शादी कहते किसे हैं इसकी जरूरत क्या है? लेकिन उन्हें असमय ही इस बंधन में बान दिया जाता है कुछ परामपरागर भांतियों के कारण और खासकर अग्यान तावश और ढोल बाजों के इस शोरगुल में लोग ये भूल जाते हैं कि ये कानूनन जुर्म भी है बाल विवा की वकालत में उनका तर्क होता है कि ये सदियों से प्रचलन में हैं तो अब क्यों न हो? लेकिन साक्षरता के पचार प्रसार के बाद इस तरह की भांतियां तूटने लगी हैं लोगों के जीवन पर से कुपरता और अंधविश्वास का साया उठने लगा है जिला साक्षरता समित्य के कूर गूर्प की सदस और पार्शर शमीम मोती वाला इन बदलावों को सपष्ट शब्दों में बताती है साक्षरता के बाद में स्पेशल रूप से सामाजिक रूप से लोगों के अंदर बहुत बदलावाज़े से सामाजिक जो कुरीतियां लोगों के अंदर थी पहले यह सब संभव हुआ है राष्ट्री साक्षरता मिशन के जिला समिते के अथक प्रयासों से पाली जिला को संपून साक्षर बनाने के उद्देश से 1993 में जब साक्षरता परियोदना पर अमल शुरू हुआ तो जिले के शहरी और गामी नंचलों में साक्षरता के प्रति जागरूपता पैदा करने के लिए कई तरीके अपनाए गए इस अभियान की सबसे बड़ी विशेष्टा ये रही कि एक और जहां मौलवियों ने बैठक कर मुस्लिम समाच को साक्षर बनाने का बीड़ा उठाया वही दूसरी और मंदिर के पुजारियों ने भी मंदिर आने वाले लोगों को एकटा कर अपनी उपस्तिती में साक्षरता की क्लासे लगवाई इन धार्मेक महत्ववाले व्यक्तियों के साक्षरता संदेश से निरक्षरों में साक्षरता के प्रतिक गंभे रुधान पैदा हुआ इसके अलावा साक्षरता अभियान से जुड़े आखर दूतों ने गाउं में रेलिया निकाली इन में परंपरागज जाकियां भी होती थी और साक्षरता की इबारतें भी स्कूल जाने वाले बच्चों ने हातों में किताबें लेकर निरक्षरों को पढ़ने के लिए आमंदरित किया पचार गाड़ी को गली-गली खुमाया गया साक्षरता के सूरज तले आने और निरक्षरता के अंदगार को भगाने का आवाहन किया गया मौके पर एक खटा लोगों को प्रेविद किया गया कि आओ, मिलकर पढ़ें, लिखें और कुछ कर दिखाएं तथा मात्य पर निरक्षरता के कलंग को मिटा दें फिर गाउं के निरक्षरों के दरवाजे पर आखरदूतों ने दस्तक दी उन्हें साक्षरता के फायदों के बारे में बड़े आत्मी धंक से बताया और जब फिर एक बार पढ़ने की ललक जग गई तो फिर गाउं के साक्षता केंडरों पर निरक्षरों की भीड जुटने लगी नतीजा ये हुआ कि खाटड़ा गाउं का नैनाराम जैसा निरक्षर जो पहले अपना सारा दिन मवेशियों को चारा देने और खेतों में काम करने में बिताता था अब गाउं के साक्षता केंडर पर अक्षरों को सीखने लगा और आज नैनाराम के लिए किताब कोई अबूच पहली नहीं है अब वो लिख पढ़ सकता है सबसे बड़ी बात यह है कि उस्ते जीवन में पढ़ाई के महत्व को समझ लिया है साक्षरता अभियान नैनाराम जैसे अनपढ़ों को तो साक्षर बनाया ही साथ ही साथ इस अभियान ने घर-घर में पढ़ाई का माहल बनाया पाली शहर के रंगानी आवास की नूरानी गली के इस घर में तो कुछ खास ही हुआ है आम तर पर माबाब बच्चों को होंवर्क करवाते हैं लेकिन यहां 16 वर्षे एक घरेलू लड़की मदीना ने अपने घर के कामकास से समय निकाल कर महले वालों को तो पढ़ाया ही साथी साथ अपनी मा को भी पढ़ना लिखना सिखाया मदिना की माम उमताच कहती है कि बच्चों को पढ़ाना तो माबाब की जिम्मेदारी होती है इसलिए जब मेरी बेटी ने मुझे पढ़ने को कहा तो शुरू-शुरू में थोड़ा अजीब दरूर लगा पर अब पढ़कर काफी अच्छा लगता है इस पढ़ाई से फाइदा ये हुआ कि लोगों के रहन सहन में काफी बदला हुआया और वे स्वास्त और सफाई के प्रदे सचेत हो गए है साक्षर्ता ने रहन सहन का इसतर सुधारने के साथ साथ खास कर ग्रामीन महिलाओं की कारे गद्विधियों को भी एक नई दिशा दी है इसका जीता जाकता सबूत है जिले के लामिया गाउं की महिलाओं द्वारा संचाले दुग दुद पादन समय दी जहां रोज सुबह लगती है महिलाओं की ये लंबी कदार यहां हर दिन 500 लीटर के करीब दूद इखटा किया जाता है लेकिन डेरी में दूद स्विकारने से पहले उसकी शुद्ध तामा पी जाती है फिर इन्हें इखटा कर बाहर भीजा जाता है इन सब कामों के लिए पहले उन्हें पुर्षों का सहयोग लेना पड़ता था लेकिन अब ऐसा नहीं है गाउं में साक्षरता अबियान की सफलता के बाद अब यहां महिलाओं ने सारा काम अपने हातों में ले लिया है दूद के मापतौल और लेखा जोखा से लेकर पैसों का हिसाब किताब सारा कुछ दुर्गा और शुभा मिलकर खुद कर लेती है साक्षरता के इनी फायदों को देखते हुए मानला गाउं में अक्षर के इस मंदिर पर नवसाक्षरों की एक अनौपचारिक परेक्षा भी ली जाती है ताकि समय समय पर नवसाक्षरों का बौदिक मूल्यांकन भी होता रही इस जनर चेतना केंदर को पिछले तीन सालों से चलाने वाली कौशलया देवी जैसी आखर दूतों ने तो साक्षरता को व्यापक बनाने में उसे जन जन तक पहुचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी गाउं की 25 से भी जादा महिलाओं और लड़कियों को साक्षर बना चुकि इस आखर दूत को उन लेखनी कारियों के लिए पुरुसकार भी मिला है और ये है चंचल घरवालों ने इने बच्पन में नहीं बढ़ाया अब सास्वाल में साक्षर होने के बाद इनके जीवन में कई तब्दीलियां आई है ये साफ सफाई के पती सजग रहने लगी है और इससे भी बड़ा फाइदा इन्हें ये हुआ कि अब ये अपने पती से पत्र वेवहार कर सकती है सच मुच आज की साक्षर महिलाओं को ये पता होता है कि कौन सी बस कहां जा रही है इसलिए वो अकेली सफर कर सकती है और दुकानों पर खरीदारी के वक्त पैसे का हिसाब किताब कर सकती है अक्षरों के ग्यान से आत्म विश्वास के कारण वे अपने हर काम को अधिक कुशलता से कर सकती है अपनी नुपलब्धियों के बजालत आज उत्तर साक्षर्टा के दौर से गुजर रहे पाली में साक्षर्टा अभियान का जिक्र तब तक पूरा नहीं होगा जब तक यहां के गाउंस हिंगावास में साक्षर्टा के प्रभाव को न दिखा जाए बेड़ पालन के मुख्य पेशे वाले इस गाउं में बेड़ों को चराने वाले रेवड़ों के बीच साक्षर्टा का संदेश फैलाने के लिए रगुना देवासी जैसे आखर दूत ने अपना काम धंदा छोड़ दिया और उन्हें बेड़ों को चराने की जगा पर ही जाकर पढ़ाया इसका फाइदा क्या हुआ सुनिये उन्ही की जुबानी पहले लोग अन पड़ थे अंगुटा करते थे और अपने बेड़ों मकराम बक्रियों को चराना जाते थे तो हमेसा उनको पता नहीं चलता था कितनी गुम हो जाती है कितनी वो वाफिस घर आती है साम को कहीं बार जंगल में गुम हो जाती थी तो अब क्या है कि वो आते हैं तो अपनी बेड़ों की गिंती भी कर लेते हैं जिससे उनको ये भी पता चल जाता है, बही कि जैसे 50 थी तो 50 में से किती आई है, 45 आई है, 48 आई है, दो गुम हुई है या नहीं हुई है या बराबर आ गई, वो उनको खुद को सब को मतलब ऐसे पता चल जाता है. सामाजिक परिवर्तन का एक बीच इस साक्षरता कारिकर में जरूर बोया है, अब ये किस प्रकार से बढ़ता है, किस प्रकार से फलिवूत होता है, ये देखना अभी बाकी है, किम्तु जो संकीत अभी हमको प्राप्त हो रहे हैं, तो बहुत एंकारेजिंग हैं, और मैं सोच प्राव बना रहा, तो इसके दूर गामी पर नाम बहुत अच्छे प्राप्त होंगे. जहां पाली ने साक्षरता को विकास गत्तिविदियों से जोड़ा, वहीं सीकर ने भी महिलाओं की साक्षरता पर खासा जोड़ दिया. 1991 के सेंसस के अनुसार, राजस्थान एक ऐसा राज्य है, जहां फीमेल लिटरसी, यानि महिलाओं की जो साक्षरता की परसेंटेज है, वो भारत वर्ष में सबसे कम है. तो एक ऐसे जगे में जहां पहले से ही साक्षरता का दर कम है, और खासकर महिलाओं में सबसे कम है, उस जगे में एक इतना अच्छा रिजल्ट दिखाना, मैं समझता हूँ, बहुत बड़ा काम है. और इसलिए पाली और सीकर को एक स्पेशल दर्जा दिया जाना चाहिए, कि इतने मुश्किलों के बावजूद, इतने डिफिकल्टीज को ओवरकम करके, इन्होंने एक इतना अच्छा कैम्पेंच चलाया, मैं समझता हूँ, एक बहुत बड़ी बात है. और नैशनल लिटर खेती हर मजदूर हूँ, भेड़ चराती रेवड़ हूँ, या पेड़ की छाओं तले बूंदी बांधने का काम करती दगुनाद गड़गाओं की ये महिलाएं हूँ. इनके गीतों में उभर कर आती है इनकी भावनाएं और अंदर का आत्म विश्वास. काम तो इनका पहल से मुक्ति भी पाई है. सबी काम हिसाब कर लेते हैं, कहीं पर भी सफ़र भी कर सकते हैं आसानी से, क्योंकि किसी को पूछने की जरूरत नहीं परती है. सीकर जिले के नवसाक्षरों के जीवन में आया ये सुख़त बतलाओ, नतीजा है, राष्ट्री साक्षरता मिशन दौरा जिले में चलाए गए सघन साक्षरता प्रयासों का, जिसकी खासियत रही है, उमारत नु जैसी स्वयम सेवक महिला. बोदलासी गाउं की इस बहू ने साक्षरता अवियान के महत्वकों समस्ते हुए अपनी एक छोटी सी टोली बनाई और घरधर जाकर महिलाओं को साक्षरता के बारे में बताया, उन्हें किताबे दी और मांगए कारियों का पतीक पीला चावल लेकर उन्हें साक्षरता केन पर आने का नियुता दिया, और जब महिलाओं क्लास में जुटी तो अक्षर गयान कराने के साथ साथ उन्हें सामाजिक बुराईयों के प्रतिक आगहा किया गया, फिट गाउं की महिलाओं ने एक जुठोकर गाउं में शराब के खिलाफ आवाज उठाई, उन्हें गाउं साथ सरता चली, हम मेलाओं ने संगठी तो करके मैं यहां आई और इन मेलाओं को सब को इकठा किया, सुरू-सुरू में सब परदा करती थी लेकिन दीरे दीरे इतना इनमें परिवर्तन हुआ, और यह पढ़ने लिखने लगी, अपने नाम भी लिख लेती हैं, अकबार भी यह तो एक उधारन भर है साक्षरता अभियान के प्रतिस्वयम सेवकों की लगन और मेहनत का। 1992 में जब सीकर जिले को संपूर्ण साक्षर बनाने की परियोदना पर काम शुरू हुआ, तब सबसे पहले जिले की नौन अगर पालिकाओं और 954 गाओं में 46-44 वर्ष की आयूवर्ग के करीब साड़े 3 लाक नव साक्षरों की पहचान की गई, इसमें निरक्षर लड़कि 31,000 आखर सेनानियों को प्रशिक्षत कर उन्हें साक्षरता के काम में लगाया गया और इनाम मिलने पर कारेकरता भी भूले नहीं समा रहे इन आखर सेनानियों को होस्ता मिला जिला साक्षरता समयते के कारेकरताओं से जो हर मौके पर इनके साथ रहे उहोंने गाउं में सभाएं की, गाउं में साक्षरता के प्रती जागरूपता पैदा करने के लिए रेलिया निकाली गई सांस्कृतिक कारिकम आयुजित किये गए और इन आयुजिन में उम्री भीड को गीत, संगीत और नत्य के माध्यम से साक्षरता का संदेश्टी आ गया लोगों ने उसे ध्यान से सुना और देखा, खासका निरक्षर महिलाओं पर इन सब बातों का व्यापकत सर पड़ा फिर तो शान धलते ही क्या हिंदू और क्या मुस्लिम साक्षरता केंदू पर सभी जाती और धर्म के नरक्षरों की फिर जुटने लगी उन्होंने पूरे मनोयोग से अक्षरों को लिखना और पढ़ना सिखा बेजवा गाओं की नवसाक्षर मेराज कहती हैं कि नारी को शिक्षित करने का मतलब पूरे घर को शिक्षित करना है जब नारी से शिक्षित होगी तो घर सारा शिक्षित होगा नारी का शिक्षित होना जरूरी है और साक्षर्ता के दिये की रोश्टी को बढ़ाने के लिए मुहमद हुसैन जैसे विकलांग भी अपने शारेरिक कमजोरी भूल कर आगे आए और उन्होंने लोगों को प्रेर ना दी साक्षर्ता के पते स्वयन से वकों की लगन और निरक्षरों के उस्साह का ये परिणाम है कि आज इस दिले की करीब तीन चौथा याबादी साक्षर है इसका एक उधारन है कनू जो लोहर परिवार से आती है लोहरी के अपने पुष्टेनी काम में घरवालों का हाथ बटाने वाली कनू ने आज पढ़ना लिखना सीख लिया है और इस तरह उसने जिले में अपनी बरादरी की पहली नवसाक्षर होने का गौरब पाया है और इसमें उसकी मनत की है इसकूल में पढ़ने वाली सरोजने साक्षरता के इस व्याबबक तलाव का असर ये हुआ कि गाउं की महिलाओं का परदा पतापर से भरूसा उड़ गया और वे अपने अधिकारों और जीवन की दूसरी जरूरतों के प्रती जागरूख हो गई है जब से हमने संपूल साक्षरता का अभ्यान इस जिले में छेड़ा है उन्होंने हमें अपने पत्रों के माद्दिम से उनको अक्सर ग्यान कराया गया साक्षरता की ये लहर सिर्फ ग्रामी नंचलों तक ही सीमित नहीं रही बलकि शहरी क्षित्रों में भी इसका अधापक असर पड़ा है सीकर शहर के अम्बेट का नगर में लगने वाला जन्चितना केंड़तो धार्मिक एकता का एक बिजोड उदाहरन बन गया है यहाँ पठन-पाथन का काम शुरू होता है मुस्लिम महिला के हातों ग्यान की देवी सरसुती की आराधना के साथ जाहिर है कि साक्षरता अभियान ने मुस्लिम समाज के दृष्चिकों को एक सकारात्मत दिशा दी है इस चेतना से मुस्लिम महिलाओं को बुर्के के दुनिया से बाहर आकर अपनी यूग्यता साबित करने का मौका मिला है साक्षरता से आई जन्चेतना का एक असर ये भी हुआ कि अनुसूति जाती के लोगों की पहल पर यहां एक प्रात्मिक स्कूल की स्थापना की गई जिनके बच्चे पढ़ाई से बंचित थे अब उन्हों ने अपने बच्चों को पढ़ने के लिए यहां भीज नाशू कर दिया है बाहर तो बाहर जिला कारागार के बंद फाटक के अंदर भी साक्षरता ने अपने रंग बिखे रहे हैं जेल की उची दिवारों पर लिखी साक्षरता की ये अबारते महज शब्दों का खेल नहीं है बलकि बैरक में लगने वाले जन चीतना केंदरवे निरक्षर और अर्द साक्षर कैदी अक्षर गयान भी सीख रहे हैं और उन्हें अपने जीवन में उतारने की कोशिश भी कर रहे हैं इन्हीं में शामिल है धारा 302 के तहट बंद रामगड का शामलाल साक्षरता क्लास यहां चल रही है उसमें काफी कुछ सीख रहे हैं और जाने के बाद में इन अपरादों से जीवन से दूर रहने की और लोगों में अच्छी बात हैं कहने की सुनने की और जहां कहीं भी अपराद होते हैं उसकी सोचना उन्हें पोलिस अधिकारियों को या जो भी है उनको देने की ताकि देश में समाज में व्यापत बुराई हैं दूरोस के और अपना देश और हम देशवाशी तरक्की के मुकाम तक पहुं सके हैं ऐसे कोशिश करेंगे इस जेल के युवा जेलर कैलाश त्रिवेडी स्वयम कैदियों के साक्षरता में गहरी दिल्चस्पी रखते हैं तो जब उद्देश इतने पवित्र हूँ और हर कोई तनमन से लगा हूँ तो जन जन को साक्षर होने से भला कौन रोप सकता है और इसी बात की बहतर मिथाल पेश की है सीकर जिले ने जो साक्षरता के पहले चरण को सफलता पूर्वक पूरा कर उत्तर साक्षरता के दौर से गुजर रहा है और तभी तो पुरानी हवेली और दिवारों पर बने चित्रों के लिए देश विदेश में मशहूर सीकर जिले के इन भीती चित्रों की चमक भले ही फीकी पढ़ने लगी हो लेकिन साक्षरता ने यहां के लोगों की जीवन में नया रंग भर दिया है पुरुसकार मिलने की खुशी ने तो इस रंगत को और भी चमक देदी है गाउं रूल्यानी में राग रंग का ये माहुल तो यही दर्शाता है सच मुच जिला साक्षरता समित्यां अपना दिन रात एक करके निरक्षरों को पढ़ाने में जुटी है इन कठिन प्रयासों से ही तो एक दिन मन्जिल मिलेगी इन जिलों में चलाए जा रहे साक्षरता अभियानों को देख कर तो यही लगता है मानों सभी सफलता के उच शिकर पर पहुंच जाना चाते हूं अपने प्राकर्तिक सौंदर्य के लिए देश क्या विदेशों में भी मशूर शिमला आज एक अपनी नई पहचान बनाने में जुटा है खास बात ये भी है कि ये पहचान बड़ी संख्या में परेटकों की आवजाही या फिर बड़े कंक्रीट के जंगलों से नहीं बन रही बलके जो शिमला की नई तस्वीर उभर कर सामने आ रही है वो है दूर दरास के पहाड़ियों में बसे गाउं से और जिसका प्रतीक है रामेश्वरी की जुबां से निकले ये चंद अलफास जी हां बले ही देश के दूसरे हिस्सों के लिए ये छोटी सी बात है पर उनके लिए तो ये बहुत बड़ी बात है जिन्होंने पिछले दो-चार सालों से ही अक्षरों की बनावट को देखा है मैसूस किया है कि अक्षरों का महत तो क्या है वो भी ऐसे इलाकों में जहां पॉंचने के लिए सड़क की बात छोड़िये धंग के रास्ते तक नहीं है मौसम विप्रीत है और इलाका पहाडों से घिरा हुआ है खुद ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि ऐसे दुर्गम इलाके में रहने वाली महिलाएं आज अंग्रेजी सीखने की बात करती हैं तो क्या ये साधारन बात है पुराने समय में अंग्रेजों की ग्रिश्म कालीन राजधानी रही शिमला में साक्षर्ता की कहानी के शुरुवात हुई आज से लगबग चार साल पहले इस दिशा में सबसे पहला काम जिला स्तर से लेकर पंचायत स्तर तक में साक्षर्ता समयतियों का गठन किया गया ताकि साक्षर्ता संबंदी सारी गती विधियों को सुचारों रूप से चलाय जा सके फिर 9 से 45 आई वर्क के निरक्षर लोगों की पहचान की गई इस दौरान करीब 70 फीसदी ऐसी महिलाएं सामने आए जिनका खुटका अक्षरों से ना ता ना के बराबर था यही वज़े रही कि साक्षर्ता अभियान की शुरुवात में ही महिलाओं पर स्यादा ध्यान के इंदित किया गया ये भी सोचा गया कि अगर सारी महिलाएं पढ़ लिख जाती है तो आने वाली पीडी को भी निरक्षर्ता के अंदकार में डूबने से बचाया जा सकता है इस काम में आगे आई स्कूल कॉलेज में पढ़ने वाली छात्रा हैं वो भी बगेर किसी स्वार्थ के लेकिन मकसद के बिना नहीं वे एक सपष्ट सोच लेकर हर जगे आगे आई घूम घूम कर कहीं नारो या जुलोस के जरिये तो कहीं आँचलिक संगीत के जरिये निरक्षरों के बीच साक्षर्ता का संदेश फेलाया गया कि भले ही हमारी मंजिल अभी दूर है पर उसे पाना जरूर है इससे मतलब है कि हमारी मंजिल दूर है लेकिन हमें पढ़ना चाहिए और दूसरों को भी ये शिक्षा देनी चाहिए कि पढ़े और अच्छे अच्छे इंसान बने इतना कुछ होने के बावजूद जितनी कठिन जिन्दगी पहाडों में रहने वालों की थी ठीक वैसी ही मुश्किले थी दूर दरास की घाटियों में फैले अभियान को चलाने की लेकिन भला जिसकी जिन्दगी पहाड की उबर खाबर चटानों से होकर गुजरी हो वो कहां हार मानने वाले थे ये अलग बात है कि इन्हें सफलता तुरंत नहीं मिली पर जब मिलनी शुरू हुई तो कईयों ने दांतों तले उंगलिया दबा ली जंगलों से होकर साक्षरता घर में आती महिलाओं का उत्सा देखते ही बनता है ये उत्सा नहीं तो और क्या है कि आज पहाडियों से होकर गुजरते वक्त इनकी हाथों में हत्यार के बजाए किताब कॉपी होती है कुछ तो इन भूली भाली महिलाओं को हासिल हुआ है तबी तो ये पढ़ने में जी जान से जुटी है अब अजमेरी की ही बात लीजिए अजमेरी ने तो मेहज हस्ताक्षर करने के लिए पढ़ना लिखना सीखा और बाकियों ने पर क्या इस उम्र में पढ़ने से इन्हें शर्म या जिजक नहीं महसूस होती जब पढ़ना तो फिर शर्म काई की है इसमें शर्म तो उस बात में थी अब दूसरों का अगे मिनित करनी के यह काम हमारा कर दो यह यह हिसाब कर दो अब खुद अपना हिसाब कर सकते हैं तो इसमें शर्म की तो कोई बात में पढ़ो लिखो भाई मेरी बैना पढ़ो लिखो जी पढ़ो लिखो जी पढ़ो लिखो जी पढ़ो लिखो भाई मेरी बैना पढ़ो लिखो जी आ आ इए का खागगा पढ़ो लिखो जी आ आ इए का खागगा पढ़ो लिखो जी